हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक और New वीडियो लेके आऊँ। दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है। जैसे अगर आप कोई मूवी वूवी देखते हैं, अगर आप डाउनलोड करके कोई मूवी देखते हैं या फिर आप गैलरी पे कोई वीडियो सेव करके रखे रहते हैं जो आप देखते हैं डेली का डेली, तो दोस्तों ये एप्लीकेशन आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी है। और जैसे कि दोस्तों आप म्यूजिक सुनते हो या फिर वीडियो को ऑडियो में कन्वर्ट करते हो, तो दोस्तों ये एप्लीकेशन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्योंकि दोस्तों इस एप्लीकेशन में आपको पूरा यानी जो जो मैंने बताया आपको इस एप्लीकेशन में पूरा मिल जाएगा। दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम PLAYit एप्लीकेशन है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन में आपको यानी मूवी देखने का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप 4K HD या फिर फुल HD में कर सकते हो। आपका जो भी क्वालिटी रहेगा आप, आप उस हिसाब से कर सकते हो। आप इसमें सबटाइटल चेंज कर सकते हो, जैसे कि आप मैक्स प्लेयर में सबटाइटल चेंज करते थे इंग्लिश को हिंदी में करने के लिए, तो आप इसमें भी कर सकते हो। और दोस्तों इसमें आप अलग से म्यूजिक सुन सकते हो, यानी आपके फोल्डर में म्यूजिक रहेगा तो आप सुन, सुन सकते हो जो आप डाउनलोड करके रखे होंगे। इसके बाद दोस्तों आप इसमें आ, वीडियो को ऑडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। तो दोस्तों इसमें बहुत सारे फीचर है। तो दोस्तों मैं आ, और फीचर मोबाइल स्क्रीन पे बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं और हमें PLAYit का पूरा फीचर आप लोगों को बताते हैं। ठीक दोस्तों, तो चलिए दोस्तों मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं। दोस्तों एक रिक्वेस्ट और है कि आ, अब हम एक सीरीज चालू करने वाले हैं, जैसे कि नोवा लॉन्चर के बारे में। तो इसमें मैं अब डेली का डेली दस वीडियो बनाऊंगा, यानी नोवा लॉन्चर के जो ऐप हो आते हैं तो उनकी मैं दस, दस ऐप बनाऊंगा। ठीक है, यानी डेली का डेली एक एक मैं लॉन्चर आप लोगों को बताऊंगा कि इनमें से आपको कौन सा लॉन्चर अपने मोबाइल में सेव करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, यानी मैं इनमें से दस सीरीज यानी दस ऐप बताऊंगा। ठीक है, यानी यानी दस दिन ये चलेगा। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही मैं डेली का डेली अब सीरीज आप लोगों को बताऊंगा, जैसे कि आप लोगों को परेशानी ना हो और आप एक ही बार में क्लिक करके आप देख सको कि हाँ ये इधर वीडियो है, आप एक ही बार में वीडियो देख पाओगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप सीरीज चालू होने वाली है तो आप प्लीज़ वेट कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों मैं मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो दोस्तों ये PLAYit एप्लीकेशन है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये अभी ओपन हो रही है। ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पे इंटरफेस इसका देख सकते हो। इसमें कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस ओपन होता है। तो इसमें मैं आज आपको इसके फंक्शन बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले दोस्तों इसमें जो आपकी वीडियो रहेंगी तो इसमें आपको शो करने लगेंगी। जैसे कि अगर आपके पास कोई मूवी या फिर आपकी कोई वीडियो रहेगी तो यहाँ पे शो करने लगेगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे म्यूजिक के ऑप्शन पे, जैसे कि अगर आप कोई भी सॉन्ग यहाँ पे डाउनलोड करके रखे होंगे अपनी खुद का, यानी जो ऑनलाइन के अलावा जो आप डाउनलोड करके रखते हैं, आपको यहाँ पे आपको प्लेलिस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे प्लेलिस्ट कर सकते हो। आपको यहाँ पे फोल्डर का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक दोस्तों, यहाँ पे एल्बम आप क्रिएट कर सकते हो अपने हिसाब से, यहाँ से आर्टिस्ट अपने हिसाब से क्रिएट कर सकते हो। ठीक दोस्तों, इसमें एक सुविधा ये भी है। और इसके बाद दोस्तों जब आप साइट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इसमें दोस्तों आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाता है, यानी आप इसे ब्राउज़र के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आप WhatsApp, Facebook, Instagram, यूट्यूब ये भी आप चला सकते हो। ठीक है दोस्तों, इसके बाद मी में आपका फोल्डर दिखेगा, जैसे कि यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, हिस्ट्री का और फेवरेट का है। ठीक दोस्तों, इसके बाद इसमें जब आप सेटिंग पे ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इसमें आपको डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे डिस्प्ले का चेंज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी आप वीडियो को हाइड करना चाहते हैं या फिर आपको जो भी करना चाहते हो तो आप यहाँ से सेटिंग पे कर सकते हो। और सब टाइटल वाला जो मैंने यहाँ पे बताया था तो आप यहाँ से सब टाइटल का कस्टमाइज भी कर सकते हो। ठीक दोस्तों, इसके बाद इसमें और कुछ भी नहीं है। मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद दोस्तों जो मैंने mp3 converter के बारे में बताया तो दोस्तों ये है। ठीक है दोस्तों, जब आप इस पर क्लिक करोगे तो प्लस के आइकन पे जब आप क्लिक करोगे तो आप अपनी गैलरी में ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आपके में जो भी वीडियो रहेगी तो आप उसे आप आसानी से कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, जैसे ही आप कन्वर्ट पे क्लिक करोगे ये ऑडियो पे कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, इसके बाद यहाँ पे दोस्तों इसका ब्राउज़र थीम मिलता है। ठीक दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे आपको फ्री ब्राउज़र थीम मिलेगा, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, यानी आप कोई भी ब्राउज़र लगा सकते हो, जैसे ये डार्क कलर है, आप इसे यहाँ पे यूज कर सकते हो। ठीक दोस्तों, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे अब डार्क कलर हो चुका है। इसके बाद दोस्तों अब मैं मेन चीज़ पे आ जाता हूँ, जैसे कि अगर कोई आपको मूवी देखनी है, जैसे कि ये एक मूवी है, जैसे कि ये एक ये गॉडजिला मूवी है। ठीक दोस्तों, तो इसमें आपको क्या क्या ऑप्शन मिल जाता है। ठीक दोस्तों, तो इसमें सबसे पहले आपको ऑप्शन मिल जाता है स्पीड का। ठीक दोस्तों, आप यहाँ से स्पीड कंट्रोल कर सकते हो अपने हिसाब से। और इसके बाद दोस्तों इसमें और आपको क्या ऑप्शन मिल जाता है, इसमें आ, आपको इसमें साइज का ऑप्शन मिल जाता है। आप इसमें साइज जितना भी ज़्यादा हो सकता हो, आप फुल स्क्रीन या फिर कुछ भी स्क्रीन आप यहाँ से अपने हिसाब से साइज बढ़ा सकते हो। ठीक दोस्तों, इसमें एक यही चीज़ है। ठीक दोस्तों, तो आप यहाँ से अपना साइज चुन सकते हो। इसके बाद दोस्तों इसमें और आपको क्या मिल जाता है, इसमें आपको ऑडियो फंक्शन मिल जाता है। ठीक दोस्तों, ऑडियो फंक्शन मतलब जब आप इस ऑडियो ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको नॉर्मल मिल जाएगा, आप अपने हिसाब से यहाँ पे आवाज़ को सेट कर सकते हो। ठीक दोस्तों, यहाँ पे क्लासिक डांस आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, हिप हॉप आपको जिस टाइप का चाहिए आप उस टाइप के यहाँ पे अपना भी कर सकते हो। इसमें आपको बेस बूस्टर भी, भी मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों, यानी आप यहाँ से बेस भी बढ़ा सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये फीचर इसमें काफ़ी अच्छा फीचर है। इसमें आपको फिर रोटेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से रोटेट कर सकते हो, ठीक दोस्तों। इसके बाद जब आप इसमें थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इसमें आपको लूप का ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें आपको कास्ट का, यानी कास्ट का मतलब जब आप टीवी के टीवी पे आप देखना चाहते हो तो आप इसे आसानी से देख सकते हो, यानी आपको एनी कास्ट का डिवाइस खरीदना पड़ेगा। आप इसके बाद फिर इसको अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों इसमें आपको ऑडियो ट्रैक और इसमें स्क्रीनशॉट भी मिलता है, ठीक दोस्तों। फिर इसमें आपको नाइट मोड मिलता है, ठीक है दोस्तों। इसमें आपको टाइमर भी दे देता है, यानी आप जितने टाइमर पे देखना चाहते हो आप टाइमर सेट कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ब्राइटनेस का ऑप्शन दे देगा, आप यहाँ पे ब्राइटनेस भी अपना मनपसंद कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों जो फुल एच डी और फोर के का मतलब रहता है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दे देगा। आप जैसे 720 का डाउनलोड किया होगा तो आपको यहाँ पे फोर के दे देगा। तो ये मैंने 360 मेगापिक्सल का ही डाउनलोड किया था, तो इसलिए मेरे में अभी एच डब्ल्यू और एच डी का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक दोस्तों। इसके बाद इसमें आपको और हो गया कुछ नहीं मिलता। फिर इसमें आपको यहाँ पे ऑप्शन पे आप जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका जो भी वीडियो रहेगा आपको शो करेगा। इसके बाद सीसी में जो मैंने सबटाइटल यहाँ पे भी किया था, आप यहाँ देखते हो ऑनलाइन सबटाइटल, तो आप यहाँ से सबटाइटल डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों इसमें मेन चीज़ क्या है, जैसे कि आप ये जो यहाँ पे साइड कॉर्नर पे जब आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे वीडियो चल रही है, ठीक है दोस्तों। अब मैं इसे कहीं भी यूज कर सकता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ और मैं इसे कहीं भी यूज कर सकता हूँ। मैं WhatsApp चलाते चलाते भी मूवी देख सकता हूँ, इसको मैं कहीं भी यूज कर पाऊँगा, ठीक है दोस्तों। जैसे कि आप यूट्यूब ऐप में देखे होंगे कहीं कहीं ये फीचर रहता है, तो आप इसे भी गैलरी में यूज कर सकते हो। आप जहाँ भी इसको चाहो वहाँ भी साइड पे रख सकते हो और आप जो भी काम करना चाहते हो आप काम भी कर सकते हो। तो इसमें एक फ़ीचर ये भी है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें यही सब चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको ये ऐप काफ़ी पसंद आएगा। तो जब आप इसे एक बार डाउनलोड करके जब यूज करोगे दोस्तों तो इसमें आपको काफ़ी अच्छा मज़ा आएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसमें आपको फोल्डर भी मिल जाएगी, जो आप मूवीज़ या फिर डाउनलोड करके रखे होंगे तो इसमें आपको फोल्डर भी शो करेगा, ठीक है दोस्तों। तो इसमें कुछ फंक्शन है दोस्तों, ये ऐप काफ़ी अच्छी ऐप है। जैसे कि आप मैक्स प्लेयर ले लीजिए या फिर बी पी एल प्लेयर ले लीजिए, तो उनमें से ये ऐप काफ़ी अच्छी ऐप है, ठीक है दोस्तों। तो आप इस ऐप को एक बार यूज कर सकते हो अपने डेली ऐप के उसमें, ठीक है दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छी ऐप है। तो दोस्तों अगर ये ऐप आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।